राधे राधे जैशी कृष्णा आप सबने साइंस में पढ़ा होगा Every action has an equal and a positive reaction इसका अर्थी यह है कि हम जो भी action लेते हैं उसका reaction हमें मिलता है लेकिन यह जो प्रकती है वो react नहीं करती है वो respond करती है reaction और response में थोड़ा सांतर होता है इसका अर्थी यह है कि reaction सडन होता है मतलब आप उसके लिए तैयार नहीं होते हैं तो जो आप कर रहे हैं किसी action के बदले वो reaction है जिसके लिए आप prepare नहीं है और response का मतलब यह होता है और response का मतलब यह होता है कि आपको already पता है कि क्या action होने वाला है और फिर आपको क्या respond करना है ये थोड़ा सा अंतर है 26 दिसंबर 2019 को मैंने एक वीडियो बनाया था उस दिन बहुत बड़ा सूर्य ग्रहन था धनो राशी में और छे ग्रहों की यूती हुई थी और मैंने उस वीडियो में कहा था इस पुरे संसार को और एक्जाक्ली यही हुआ आप चाहें तो पिछले धाई साल का record चेप कर सकते हैं लेकिन इस बार जो सूर्य ग्रहन होने वाला है अप्रिल एंड में वो अपने आप में बहुत माहिने रखता है क्योंकि इस बार फिर यह एक reversal of fortune लेकि आया है इस पुरी दुनिया के लिए लेकिन इस बार यह time to pause नहीं है बलके time to action है time for action है लेकिन यह जो action है वो reaction नहीं होगा बलके response होगा वो response करेगी प्रकति अपने तरीके से जो अब तक इस दुनिया में हम झेलते आए हैं सबसे खास बात यह है कि जब यह सूर्य ग्रहन होगा ठीक उसी समय शनी देव अपनी राशी change करेंगे और वो मकर राशी से कुम राशी में प्रवेश करेंगे इसका अर्थ यह है कि यह जो ग्रहन है उसमें शनी देव का बहुत major role है undoubtedly शनी देव एक बहुत major role play कर रहे हैं शनी देव हमारे कर्मों का लेखा जो का रखते हैं इसका simple start है कि अब वो जो कर्मा की cycle है जैसे कि मैंने अपने पिछली वीडियो में कहा कि वो जो wheel of fortune है वो अब बदलने वाला है लेकिन यह जो बदलाओ होगा वो बहुत sudden होगा वो बहुत अचानक होगा और मैंने आप से पहले भी कहा है कि अप्रेल का जो महना है वो सबकी किस्मत बदल के रखेगा और हर एक इंसान जो इस धरापे है उससे impact होगा चाहे वो किसी तरह के से हो तो अब हम ultimately अप्रेल के उस दोर में प्रवेश कर रहे हैं जहां पर ये जो खेल है वो अपनी चरम सिमा पर होगा लेकिन जो भी गटित होगा वो आचानक होगा आप उसको प्लान नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये प्रकती का response है और ये प्रकती का response कुछ अलग तरीकी से होगा अलग इसलिए होगा क्योंकि आपने अब तक जो किया है वो आपका action है अगर आपने अच्छे करम कीए है तो भी वो आपका action है और अगर आपने बुरे करम कीए है तो भी वो आपका action है तो अब तक आपको reaction नहीं मिल रहा था क्योंके जाहिर सी बात है हम जब कुछ करते हैं तो हमें ये आशा होती है तो उसके बदले में हमें कुछ मिले लेकिन हमें नहीं मिल रहा है खास करके जो लोग अच्छे करम कर रहे हैं लेकिन जो बुरे करम कर रहे हैं वो बड़े फलिफूत हो रहे हैं उनको बड़ा अच्छा लग रहा है कि देखो मैं यह करता जा रहा हूँ और मुझे यह मिलता जा रहा है लेकिन जब फॉर्चुन चेंज होता है जब समय का पईया बदलता है तो एक पल में बदलता है इस अंसार को बदलने में एक पल लगता है इस जीवन को बदलने में एक पल लगता है हम एक पल में जनम लेते हैं और एक पल में ही हमारा अंध होता है और ये जो सूर पुरी आत्मकारक होता है राहू हमारी बुद्धी होती है और चंदर्मा हमारा मन होता है और साथी साथ में उसके अपोजिट में केतु है जो आपकी ultimate energy है यह sudden change है यह पुरी दुनिया के लिए sudden change है जो एक event के form में यह परकति सामने लेके आने वाली है हम उस समय में भूत होगा वह फली भूत होगा हम सब के सामने यह चीज उभर के आएगी कि वाकई इश्वर अंधा नहीं है इश्वर सब देख रहा है लेकिन वह सही समय का सही पल का इंतजार करता है जब वह अपना खेल दिखाता है और अब इस अंसार में वही खेल हम देखने वाले है यह जो समय है जिसमें यह दुनिया प्रवेश करने वाली है आप देखिएगा कि यह क्या गुल खिलाने वाला है इस मानवजाती के लिए इस सारी दुनिया के लिए इस सारी संसार के लिए क्योंकि जब विधाता इस संसार की डोर अपनी हात में लेता है तो फिर हम सब कटकुतली होते हैं और फिर हम सिर्व ना ची सकते हैं हम किसी और को नजा नहीं सकते हैं अलग-अलग emotions होंगे इस दुनिया के अंदर, अलग-अलग emotions होंगे इस दुनिया के अंदर, लेकिन ये जो emotion है, वो हमें एकी तरफ लेके जाएंगे, और उस अटल सकते से हम सब को जोड़ेंगे, कि ईश्वर ही सबसे बड़ा है, और उसके आगे कोई कुछ भी नहीं है. अलग-अलग अलग-अलग अलग-अलग